Hey everyone, good morning. This is Poulami and welcome to my channel Bifocal Zindagi. कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ आप सब अच्छे हो, मैं भी अच्छी हूँ। सो, आज सुबह सुबह एक नए ब्लॉग के साथ आपके सामने हाजिर हो रही हूँ। और अभी देखिए मेरा नहाना धोना सब कुछ हो गया है, क्योंकि आज घर पे एक पूजा है, Ruposhi Puja इसको बोलते हैं। तो ये मम्मी लोग ना फास्ट रखेंगी और उसके बाद ये पूजा होता है। ये हमेशा शादी से पहले करना ही पड़ता है। शादी हो, जो बच्चे होते हैं उसके बाद जो राइस सेरेमनी होता है उसमें, फिर जो जनेऊ होता है ना उसमें भी, हर एक फंक्शन में हम लोगों का ये होता है। तो इसलिए आज भाई की शादी का ये एक फंक्शन है, तो बस इसके लिए अभी पूजा वगैरह शुरू होगा। इधर मम्मी लोग प्रिपरेशन वगैरह कर रही है, तो चलिए मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो यहाँ पे देखिए मेरी मौसी ना सुबह सुबह ही हमारे घर पे आ चुकी है आज, और मम्मी और मौसी दोनों मिलके पूजा के सारे प्रिपरेशंस कर रही है। तो यहाँ पे देखिए मम्मी ना यहाँ पे घट बिठाया गया है और यहाँ पे स्वास्तिक बना रही है। तो ये सब सारा कुछ प्रिपरेशन करके मम्मी रखेंगी और फिर पंडित जी आके पूजा करेंगे। साइड में एक बाउल पे देखिए थोड़ा सा चावल भी है, यहाँ पे नारियल है, ये घट के ऊपर बिठाया जाएगा। यहाँ पे फल वगैरह सब कुछ काट लिया गया है, बेल पत्ता वगैरह सब कुछ आ गया है। तो अभी ये सिंदूर से अच्छे से मम्मी स्वास्तिक बना दे रही है और उसके बाद पूजा स्टार्ट होगा जब पंडित जी आएंगे तभी। तो ये सब प्रिपरेशन करने में भी काफ़ी टाइम लगता है। तो सुबह सुबह ही मम्मी और मौसी मिलके सारा कुछ कर रही है और मैंने थोड़ा बहुत ही हेल्प किया, उतना कुछ मुझे नहीं करना पड़ा, सब कुछ उन दोनों ने ही किया। और अभी देखिए पंडित जी भी आ चुके हैं और ये जो एक चीज़ उनके हाथ में आप देख रहे हो ना, ये केले के पत्ते का बीच का जो टफ डंठल होता है ना वो है, उस वो ये काट रहे हैं, कुछ बनाएंगे इससे। और इधर देखिए प्रिपरेशन सब कुछ हो गया है। उस डंठल से ना एक घर जैसा वो बनाएंगे पूजा करने के लिए। आज के पूजा में ये बहुत ज़रूरी होता है। तो अभी देखिए मैं छत पे आई हूँ और यहाँ पे एक टब पे एक पेड़ का डंठल लगाया गया है। तो ये इसी पेड़ का पूजा होगा आज। तो मम्मी यहाँ पे ये जगह ना पूरा धो के दी है और यहाँ पे मेरी एक चाची है वो भी आई है। और अभी पहले पूजा होने से पहले ना यहाँ पे मम्मी ये भगवान जी को थोड़ा सा पान और सुपारी चढ़ा रही है, साथ में धूप और जो कैंडल होता है वो जला के देंगे, अगरबत्ती जला के देंगी और फिर प्रणाम करके नीचे जाएंगी। सब पूजा में पहले पान चढ़ाया जाता है, उसके बाद जो भी होगा। इस पेड़ में ही एक्चुअली पूजा होगा आज का, तो इसलिए पेड़ का ये एक डंठल काट के लाके यहाँ पे रोपा गया है और इसमें पूजा होगा। तो अभी देखिए पंडित जी आ चुके हैं और वो पूजा पे बैठ गए हैं। और ये देखिए जो मैं केले के पत्ते का डंठल बोल रही थी ना, जिससे वो कुछ बनाएंगे, तो ये देखिए घर जैसा एक बनाए हैं, इसमें आज पूजा होगा।
ओम देववद् विनदा पूर्णां विवस्तासि।
पुष्पासिद्धो भवा पुनस्तमादिव्य देवहते भव
तो एक तरफ पंडित जी पूजा कर रहे हैं और यहाँ पे चाची लोग बैठ के बातें कर रही है। मैं भी उन लोगों के साथ बातें कर रही हूँ क्योंकि एक साल डेढ़ साल बाद बाद घर पे आती हूँ ना तो <laughs> बातें बहुत रहता है। तो उन लोगों के साथ वही मैं अपने मुंबई में क्या कैसे क्या करती हूँ क्या नहीं, वही सब उन लोगों के साथ डिस्कस कर रही थी। वो लोग पूछ रहे थे कि मैं अकेले कैसे सब कुछ मैनेज करती हूँ, यही सब। और चलिए आपको आज का क्या-क्या बना है खाना वो दिखाती हूँ। तो ये जो पम्पकिन है उसका फ्राई है, इधर फ़िश फ्राई हो रहा है, कातला फ़िश का फ्राई हो रहा है और पम्पकिन फ्राई हो रहा है। साथ में यहाँ पे है चने का दाल, चने के दाल के साथ ये है गोभी और पनीर डाल के आलू डाल के एक करी, वेज करी। ये है बॉयल फ़िश जो होता है उसका सरसों डाल के करी। ये छोटा फ़िश है, एक मोरला फ़िश बोलते हैं उसको, बैंगन डाल के सरसों डाल के इसका एक मसाला टाइप। और साथ में है टमाटर का मीठा चटनी। तो इस आज जो पूजा है ना, इसमें फ़िश भगवान जी को प्रसाद में दिया जाता है, रूपोशी माता का पूजा हो रहा है। तो ये देखिए एक प्लेट में सारा खाना केले के पत्ते में डाल के लाके रखा गया है और पंडित जी ये जो घर जैसा बनाया है ना इसके अंदर इसको डाल रहे हैं। तो इसको मम्मी अभी छत पे लेके वो जो पेड़ है उसके नीचे रखेंगी। और इस तरफ देखिए और चार प्लेट है और एक प्लेट आएगा। आज पांच जन मम्मी लोग पांच जन फास्ट रखी है, तो उन लोगों का ये प्लेट है, इसका भी पूजा होगा और उसके बाद यही ये लोग प्रसादी की तरह फास्ट तोड़ेंगे इसको खा के।
ॐ विष्णु पुण्डरीकाक्ष पुनातु विष्णु हरि। नारायण नारायण नारायण।
अभी देखिए जो घर जैसा बनाया था ना उस जिसमें भगवान जी का भोग रखा गया था, इसको मम्मी लेके छत पे जा रही है और बाकी साथ में मेरे चाची और मौसी लोग भी आ रही है। तो ये अभी ये लोग जो यहाँ पे पेड़ है, सुबह जो पेड़ मम्मी लगा के गई थी वहाँ पे जा रही है और उस उसी के नीचे सारा पूजा होगा। मैं थोड़ी देर पहले आपको दिखाई थी ना वही वाला। तो ये देखिए ये लोग ये सारा चीज़ लाके वहाँ पे रख रहे हैं पेड़ के सामने और अभी यहाँ पे पूजा होगा। तो सबसे पहले मम्मी कर रही है, तो पानी से पहले पेड़ को अच्छे से नहलाया जाएगा, इस इसके बाद दूध से नहलाया जाएगा। ये रूपोशी माता का पूजा हो रहा है यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे हल्दी कुमकुम दही ये सब लगाया जाएगा और उसके बाद धान और दुब्बा से पूजा किया जाएगा। तो सबसे पहले मम्मी एक एक करके ये पूजा करेंगी और उसके बाद जो चाची लोग और मौसी है वो करेंगी पूजा। तो ये देखिए कुमकुम भी अभी लगा रही है, सिंदूर जो है वो लगा रही है अभी। तो ऐसे करके सारा कुछ पहले पेड़ में डाला जाएगा। उसके बाद ना यहाँ पे देखिए एक चाकू लेके मम्मी इसको घुमा के ऐसे कर रही है। इससे क्या होता है, ये जो जिसका शादी है, जैसे भाई का शादी है तो भाई के पास कोई निगेटिव एनर्जी ना हो, उसके लिए ये चीज़ किया जाता है। तो हम लोगों में बंगाली में इसको शत्रु काटा बोलते हैं, जैसे एनिमी को मतलब मारना ऐसा टाइप। तो इसको करके मम्मी पीछे की तरफ फेंक देंगी चाकू को और फिर मम्मी यहाँ पे जो पूजा होगा ना उसके बाद मुड़ के ये जगह कभी नहीं देखेंगी। तो मम्मी चली गई है पूजा करके और अभी चाची लोग और मौसी कर रही है, वो लोग भी सेम दूध से पानी से रूपसी माता को अच्छे से नहलाएंगी और उसके बाद जो भी है धान दुब्बा कुमकुम ये सब लगाएंगी और ऐसे करके ही ये पूजा होता है। आज के दिन का इस पूजा का बड़ा महत्व होता है। ऊपर से पूजा करके आके मम्मी और चाची लोग सभी लोग अभी भाई को आशीर्वाद कर रहे हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। अभी ये लोग भाई को आशीर्वाद करेंगे कि सारा शादी अच्छे से हो जाए। उसके बाद अभी हम लोगों ने देखिए प्रसाद लिया है, तो सबसे पहले फल वगैरह ये सब लिया है और यहाँ पे मैं थोड़ा सा प्रसाद खा रही हूँ। सुबह से मैंने भी कुछ नहीं खाया वैसे, तो इसलिए अभी प्रसाद खा रही हूँ। और उसके बाद अभी मम्मी लोग खाना खाने बैठी है, तो उन लोगों का जो प्रसाद था वही वो लोग खा रही है, वो लोग और कुछ भी नहीं आज खा सकती है। तो मैं थोड़ा सा राइस उन लोगों को एक्स्ट्रा दे रही हूँ। ये लोग ना रात में आज नहीं खाएंगे, दोपहर में भी जो खाना है वही खाना है उन लोगों को, रात में भी कुछ नहीं खा सकती और जो प्रसाद है वही खाना है उन लोगों को। तो वही वो लोग अभी सब लोग मिलके खा रहे हैं। और इधर देखिए बाकी जेंट्स लोग भी बैठ चुके हैं एक एक करके। तो यहाँ पे भाई मेरे एक चाचा जी और पापा खा रहे हैं, उसके बाद मैं और भाई भी खाएंगे।
हे एवरीवन, तो अभी शाम हो चुका है, मतलब चार बज रहा है करीब। थोड़ी देर में अंधेरा भी हो जाएगा यहाँ पे, ठंड भी पड़ने लगा है। तो ये देखिए मैंने स्वेटर वगैरह पहन लिया है। तो जो भी कोई आए थे सब लोग अभी चले गए हैं, पूजा वगैरह सब ख़त्म हो गया, खाना पीना हो गया, उसके बाद सब अपने अपने घर चले गए और हम लोग भी फ्रेश हो चुके हैं। तो अभी सोच रही हूँ थोड़ी देर बाद थोड़ा रेस्ट करूँगी। पूरा दिन का प्रोग्राम ना बहुत टायरिंग होता है, तो मुझे भी अच्छा नहीं लग रहा है, सोच रही हूँ थोड़ा सोऊंगी, तबीयत ठीक नहीं लग रहा है इसलिए। और आज का पूजा बहुत अच्छा गया। ये पूजा बहुत इंपॉर्टेंट होता है हमारे शादी के रिचुअल्स में, तो इसलिए ये किया गया है। आज के ब्लॉग को मैं यहीं तक रखती हूँ। आशा करती हूँ ये ब्लॉग आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलती हूँ फिर आपके साथ एक और अच्छा सा नया ब्लॉग लेके। तब तक के लिए अच्छे से रहिए, खुश रहिए and keep watching Bifocal Zindagi.